प्रहार टाइम्स की न्यूज देखने के लिए फेस्बुक पर लाइक करें, यूटूब पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकोन दबाना ना बोलें महिस रामुदिन खान और आप दिख रहे हैं प्रहार टाइम्स प्रधान मंत्री आवास योजना में 25,000 रिश्वत मांगने पर ग्राम प्रधान ने लाभार्थी महिला का खाता सील करा दिया है मामला यूपी के गोंडा जिले के दरियापुर हर्दों का है प्रधान मंत्री आवास योजना में एक तरह से बंदर बाट का खेल हो रहा है रिश्वत दो आवास लोग घास फूस के घर में रहने वाली पीडिता महिला और उसके पती राम विलास निग्राम पर प्रधान पर 25,000 आवास योजना के बदले में रिश्वत मांगने का आरोप लगाया है रिश्वत ना मिल्ले पनला भारती का खाता सील करवा दिया गया है वहीं जिला आधिकारी ने पीडित की बातों को ध्यान से सुनने के बाद मामला संज्यान में लिया और वीडियो को जाच की निरदेश दिये हैं सर परधान जी ने हमारे पास फोन किया था बोले कि पैसा आ गया है हमारा पैसा हमको दे दीजिए और अपर उनका कैसा पैसा है पर गूस साहब कहाते हैं सबका गूस देख पर तहीं पचीस हजार फिर वहां से गए हम डियम सहाब के पास प्यस हुए तो डियम सहाब ने लि स्पेस किया जाए वही दूसरी खबर भी उत्तरपरदेश के गोंडा से है जहां अजोध्या हाइवे पर शनिवार को ट्रक और आटो रिक्षा की जबरदस्क टकर हो गई और इस टकर में तीन महिलाओं की दर्दनाक मौत हो गई है गोंडा से आटो सवारी भरकत जा रहा थ और डुमरिया डी के पास ओवर्टेक के चकर में ट्रक और आटो की टकर हो गई हाथसे में तीन महिलाओं की मौत की खबर सामने आई है जबकि दो अन महिलाएं घायल है जिलका उपचार अस्पताल में किया जा रहा है पुलिस ने शौकों कमजे में लेकर पोस्ट माटम के लिए भेज दिया है प्रहा टाइम्स के लिए गोंडा से हामिद अली की रिपोर्ट